Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं रविंद्र कुमार आप सभी का हमारे study channel Kautilya study zone में स्वागत करता हूं। आज हम जो बाल मनोविज्ञान है, CHILD PSYCHOLOGY की छठी क्लास है वो लेके आए हैं। इससे पहले पांच जो क्लासेज हैं जिसमें हमने साइकोलॉजी का जो मीनिंग है, एजुकेशन साइकोलॉजी का मीनिंग है, जो जीन पियाजे है उनकी थ्योरी है, और इससे पहले वाली जो क्लास थी वो जो थॉर्नडाइक की ट्रायल एंड एरर थ्योरी है उसके ऊपर करवाई गई थी। उसके बाद हमारी जो लर्निंग थ्योरी है उसमें पावलोव क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी की जो सीखना है वो किस प्रकार कंडीशनिंग करके जोड़ के है वो सीखा जाता है, किसी कंडीशन से सीखा जाता है, उस थ्योरी के ऊपर बात करेंगे। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं कि जो पावलोव की क्लासिकल कंडीशनिंग है वो देखो, जो कंडीशनिंग थ्योरी है इस सिद्धांत का प्रतिपादन है, इस सिद्धांत को जो बनाया था वो रूस के एक मनोवैज्ञानिक थे पावलोव, उन्होंने इसको प्रतिपादन किया था। और इस थ्योरी को SR theory, stimulus response theory भी है वो कहते हैं। दूसरे इसके इस थ्योरी के बहुत सारे नाम हैं, इसको पावलोव कंडीशनिंग थ्योरी भी कहा जाता है, कंडीशनड रिस्पॉन्स थ्योरी भी इस थ्योरी का नाम है वो दिए लिया जाता है। रिस्पॉन्ड बिहेवियर थ्योरी की ये थ्योरी है वो रिस्पॉन्ड के ऊपर आधारित है, रिस्पॉन्ड बिहेवियर थ्योरी है वो भी इसको नाम है वो लिया जाता है। तो पावलोव ने क्या है कि एक्सपेरिमेंट है वो किस प्रकार किया था इस थ्योरी से, जैसे जैसे आगे बात आएगी कि इस थ्योरी का हम थ्योरी जो ये पढ़ रहे हैं कि एजुकेशन में इसका क्या इम्प्लीमेंट है या एजुकेशन में ये क्या क्यों प्रयोग होती है वो आगे देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि पावलोव ने एक्सपेरिमेंट किस पे किया था। तो पावलोव ने कुत्ते पे इसका प्रयोग किया था। वह क्या करता था कि कुत्ते को एक जगह पे बांध दिया उसने। कुत्ते को जब बांधा तो कुत्ते को जब भी वो भोजन देता उससे पहले उसी के साथ एक घंटी है वो बजाया करता था, और ये क्रिया है वो काफ़ी दिनों तक चलती रही। जब कुत्ते के सामने भोजन रखा जाता उसी दौरान क्या है कि घंटी बजाई जाती तो कुत्ते के मुंह से एक लार टपकने लगती, और वो लार किसको देख के टपक रही थी? भोजन को देख के। लेकिन उसी दौरान एक और क्रिया भी वो करते थे कि साथ में जैसे ही भोजन देते उसके बिल्कुल साथ, मतलब पहले जैसे घंटी बजाते साथ में उसके सामने भोजन है वो रख दिया जाता और भोजन को देख के लार है वो टपकने लग जाती। तो जैसे ही घंटी बजती कुत्ते को आइडिया हो जाता भोजन है वो आने वाला है, तो उसके मुंह में लार आ जाती। तो कुछ दिनों बाद क्या देखा गया कि भोजन घंटी बजाई, घंटी बजाते ही क्या है कि कुत्ते के मुंह में वो लार आ गई, भोजन नहीं रखा गया।
तो केवल घंटी बजाने पर भी कुत्ते के मुंह में लार है वो टपकने लगती है। इसका मतलब क्या हुआ कि लार टपकने की जो प्राकृतिक अनुक्रिया है कि उसने जो रिस्पॉन्स दिया है, क्या दिया है कि जैसे ही घंटी बजी उसको क्या लगा कि अब भोजन आने वाला है और उसके मुंह में लार है वो आ गई। तो ये क्या था, एक जो रिस्पॉन्स था उस, उसके प्रति कि भोजन मिलने वाला है, तो उसके मुंह में पहले से वो उसके के लिए वो तैयार हो गया। तो ये जो अनुक्रिया है, रिस्पॉन्स है, वो जो आर्टिफिशियल स्टिमुलस उसको दिया गया, क्या बजना कि घंटी बजना एक आर्टिफिशियल स्टिमुलस था। पहले उसको स्टिमुलस क्या दिया जाता था, भोजन दिया जाता था, लेकिन जब जो नेचुरल स्टिमुलस था वो हटा लिया गया और केवल आर्टिफिशियल स्टिमुलस दिया गया कि केवल जब घंटी बजाई गई तो भी उसने रिस्पॉन्ड किया उसके प्रति कि उसके मुंह में वो लार आ गई। तो पावलोव ने इसे क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत का नाम दिया है कि ये जो कंडीशनिंग है क्लासिकल कंडीशनिंग है। कुत्ते को पावलोव ने अपने प्रयोग को सिद्ध करने के लिए बांध रखा था, एक अच्छे तरीके से उसको व्यवस्थित तरीके से रख रखा था, उस पर जरूरी संयंत्र लगा रखे थे और लार जो उसके मुंह में आती थी उसके मापने के लिए भी उसने यंत्र है वो लगा रखे थे। पहले पावलोव है वो जो उसको जो नेचुरल स्टिमुलस है, फूड है वो देता था और साथ में उसको जो कृत्रिम जो है आर्टिफिशियल स्टिमुलस है, घंटी बजाना, दोनों एक साथ देता था। लेकिन जब जो नेचुरल स्टिमुलस है उसको हटा देता है और अकेला आर्टिफिशियल स्टिमुलस देता है तो भी कुछ क्या करता है, उसका रिस्पॉन्ड करता है, लार के रूप में किया जाता है। तो ये है स्टिमुलस रिस्पॉन्ड थ्योरी की जब भी किसी को जो स्टिमुलस दिया जाएगा वो क्या करेगा, उसके रिस्पॉन्ड करेगा। ये तो बात ठीक है, लेकिन इसमें एक और चीज को क्या जोड़ दिया कि नेचुरल जो स्टिमुलस है उसके प्रति तो वो रिस्पॉन्ड करेगा ही करेगा, लेकिन नेचुरल जो स्टिमुलस है उसको यदि किसी आर्टिफिशियल स्टिमुलस के साथ जोड़ दिया जाए तो उस आर्टिफिशियल स्टिमुलस से भी क्या है कि नेचुरल जो रिस्पॉन्स है वो बाहर आ सकता है। तो इस ये एक्सपेरिमेंट इसका क्यों किया गया कि बच्चों को एक तो नेचुरल स्टिमुलस कोई चीज़ तुम दोगे देगे पढ़ाने के लिए, यदि नेचुरल स्टिमुलस नहीं दे सकते हो, आर्टिफिशियल यदि स्टिमुलस देते हो तो भी बच्चे उसके प्रति नेचुरल रिस्पॉन्ड है वो करें। इसी प्रकार का एक जो एक्सपेरिमेंट है वो वॉटसन ने भी किया है, रैबिट बेबी एक्सपेरिमेंट इसको बोलते हैं। कि वॉटसन ने क्या किया कि एक बच्चे को खरगोश दिया कि जैसे ही वो नरम उस खरगोश को छूता छूता था तो उस खरगोश से एकदम से आवाज़ निकली, डरावनी आवाज़ निकली, जिससे बच्चा उससे डर गया। तो बाद में जब भी बच्चा उस प्रकार का खरगोश या उस प्रकार का टेडी बियर है वो देखता है तो उससे डरता है। क्यों डरता है? क्योंकि उसने पहले उसका एक जो स्टिमुलस उसको क्या मिला था कि इससे डरावनी आवाज़ निकलती है या ये चीज़ डराती है, तो उसका रिस्पॉन्ड डर जो क्या हुआ था उसने कि बच्चा भी चीखने लगा था और पीछे हट गया था। तो अब उस चीज़ को जैसे ही देखता है वो उसके प्रति वैसे ही रिस्पॉन्ड करता है, जबकि वो चीज़ ओरिजिनल थी और बाद में जब आर्टिफिशियल उसको भी दिया जाता है उसके प्रति भी बच्चा वो नेचुरल रिस्पॉन्ड देता है। ये है जो हमारी क्लासिकल कंडीशनिंग, कि बच्चे ने उस चीज़ को कंडीशनिंग कर लिया, उस चीज़ को बांध लिया अपने साथ या उस चीज़ को सीख लिया कि यदि ऐसे ही मैं करूँगा, यदि ऐसे इस चीज़ को छूऊंगा तो ये क्या करेगी कि इस से इस तरह की आवाज़ निकलेगी या इस तरह का रिस्पॉन्ड है वो पहले ही बच्चा वो करने लग जाता है। तो जो क्लासिकल कंडीशनिंग के थ्योरी के कुछ प्रिंसिपल्स हैं, पहला है प्रेजेंटेशन ऑफ स्टिमुलस, कि जो आर्टिफिशियल स्टिमुलस है वो जब दिया जाता है तो उसके साथ नेचुरल स्टिमुलस है वो दिया जाना बहुत ज़रूरी है। उसी के साथ यदि दोनों में बहुत ज़्यादा गैप आ जाएगा तो क्या है कि जो अनुबंध है, कंडीशनिंग जो होनी चाहिए दोनों में नहीं हो पाएगी। दूसरा स्ट्रेंथ ऑफ स्टिमुलस, कि जो प्राकृतिक उद्दीपक है, जो यदि मान लो घंटी बजाई जाती है और उसके बाद भोजन शुरू से दिया ही नहीं जाता, या एक घंटी आधा घंटा पहले बजाई जाती और आधे घंटे बाद वो कुत्ते को भोजन दिया जाता, तो आपस में वो कंडीशनिंग नहीं किया कर सकता था। हमने कहा था ना कि वो जैसे ही घंटी बजाई जाती है उसी टाइम उसको भोजन दिया जाता है। तो एक तो उनका प्रेजेंटेशन है वो बिल्कुल ठीक समय पर होना चाहिए। दूसरा जो दिया जा रहा है, जो स्टिमुलस दिया जा रहा है वो स्ट्रेंथ होना चाहिए। यदि वो स्ट्रेंथ नहीं होगा, यदि वो इतना अच्छा नहीं होगा तो बच्चा उसको कंडीशनिंग है वो नहीं कर पाएगा। कि प्राकृतिक उद्दीपक बनावटी उद्दीपक की अपेक्षा सशक्त होना चाहिए कि नेचुरल की घंटी है वो बज रही है, उसके बाद कुछ रखा जा रहा है कुत्ते को जो अच्छा नहीं है तो कुत्ता उस चीज़ को कुछ जोड़ नहीं पाएगा। लेकिन यदि घंटी बजने के साथ उसको अच्छा भोजन दिया जा रहा है तो वो जैसे ही घंटी बजेगी वो तैयार हो जाएगा और उसी जो आर्टिफिशियल स्टिमुलस है उसके प्रति वो अपना रिस्पॉन्स है वो जारी कर देगा या उसका रिस्पॉन्स है वो रिस्पॉन्स करेगा उसके प्रति। तीसरा क्या है कि जो principle of consistency, principle of consistency का क्या मतलब है कि जो दोनों उद्दीपक हैं उनमें निरंतरता होनी चाहिए। ये नहीं कि कभी घंटी को पहले बजा दिया फिर भोजन रखा गया, कभी पहले भोजन रख दिया फिर घंटी को बहुत देर में बजाया बजाया गया, या एक दिन है वो ऐसा बजाया गया दूसरे दिन नहीं बजाया गया। तो यदि निरंतरता नहीं होगी, एक लय और ताल नहीं होगी, तो जो बच्चा है या कोई भी जो चीज़ है वो आपस में कंडीशनिंग है वो नहीं हो पाएगी। चौथा है रेनफोर्समेंट, कि आर्टिफिशियल उद्दीपक है वो तभी सही प्रकार से स्थापित हो पाएगा जब रेनफोर्समेंट सही प्रकार का मिले। यदि घंटी बजाने के बाद कुत्ते को डंडा मारा जाएगा तो कुत्ता क्या है कि लार थोड़ी ना निकालेगा, वो पहले से डर के पीछे होने लग जाएगा। तो रेनफोर्समेंट यदि अच्छा मिलेगा तभी वो उसके साथ कंडीशनिंग है वो कर पाएगा। तो बच्चे को भी यदि जब वो सीखता है तो उसको अच्छा रेनफोर्समेंट जब मिलेगा तभी बच्चा है वो किसी भी चीज़ को सीख पाएगा। एज क्या है कि जो कंडीशनिंग है वो बड़ों की अपेक्षा छोटे बच्चों में आसानी से हो जाती है। जैसे खरगोश वाले वॉटसन ने जो किया कि रैबिट बेबी वाला जो एक्सपेरिमेंट किया, यदि बड़ा होता तो उसको पता लग जाता कि पहले जो चीज़ चीखी थी वो कुछ और थी और ये चीज़ है वो और है। तो जो कंडीशनिंग जो पढ़ाई जाती है, कंडीशनिंग जो की जाती है वो कम उम्र के बच्चों में ज़्यादा प्रभावशाली होती है। इसलिए जब भी छोटे बच्चों को सिखाया जाता है वो चीज़ों से जोड़ के कंडीशनिंग करके वो सिखाया जाता है। जो छठा इसका पॉइंट है कि इंटेलिजेंस, कि ज़्यादा बुद्धि के बच्चे होंगे वो ज़्यादा बुद्धि के बच्चे होंगे वो जल्दी से उस चीज़ को सीख जाएंगे। इंटेलिजेंस जितने ज़्यादा होंगे वो कंडीशनिंग करने की उतनी आवश्यकता महसूस नहीं कर पाएंगे या उनको इतनी ज़रूरत ही नहीं होती कंडीशनिंग करने की। लेकिन जो कम बुद्धि वाले बच्चे हैं वो कंडीशनिंग है वो अधिक आसानी से स्थापित कर लेते हैं। इसलिए जो मंद बुद्धि बच्चे हैं या कम बुद्धि वाले बच्चे हैं उनको कंडीशनिंग के द्वारा चीज़ों को आपस में एक दूसरी चीज़ों से जोड़ के वो सिखाया जाता है। तो ये जो थ्योरी है वो भी जो जिनकी बुद्धि थोड़ी कम होती है या मंद बुद्धि बच्चे हैं उनके लिए प्रयोग किया जाता है कि जो चीज़ें उनको सिखाई जाती है वो आपस में जोड़ के सिखाई जाती है। तो ये जो हमारी थ्योरी थी, जो पावलोव की थ्योरी थी, जिसमें कि किसी चीज़ को जब बच्चे को जब भी सिखाया जाए वो कंडीशनिंग करके जोड़ के चीज़ों को सिखाया जाए कि एक चीज़ से दूसरी चीज़ को जोड़ दिया, कंडीशनिंग कर दी, उसके बाद जब सिखाया जाता है तो वो बड़ी आसानी से सीख जाते हैं। तो इसके एजुकेशन इम्प्लीकेशन क्या हो सकते हैं कि एजुकेशन में ये थ्योरी है वो किस प्रकार काम आती है। एक तो ये लैंग्वेज को सीखने में बड़ा बहुत हेल्प करती है कि एक लैंग्वेज, क्योंकि बच्चा है वो अपने घर से क्या है कि जो अपनी मदर टंग है वो सीखा हुआ आता है, तो उस मदर टंग की जब दूसरी उसको लैंग्वेज स्कूल में सिखानी है या उसकी लैंग्वेज को और मॉडिफाई करना है तो उसके पहले से जो उसने मदर टंग सीखी हुई है उस जो दूसरी लैंग्वेज उसको सिखानी है कि मदर टंग के साथ उसको जोड़ के उसकी कंडीशनिंग करके उसको लैंग्वेज को आसानी से सिखाया जा सकता है। दूसरा क्या है कि theory of reward and punishment, कि बच्चा जब बहुत जल्दी सीखता है यदि उसको रिवार्ड मिलता है और पुनिशमेंट, यदि पुनिशमेंट के डर से पुनिशमेंट को हटा दिया जाए तो भी बड़ा जल्दी सीखता है। कि पुनिशमेंट को हटा देने का मतलब क्या है कि बच्चे को यदि ये होगा कि मैं काम नहीं करूंगा तो मुझे मारा जाएगा, स्कूल में मुझे मार पड़ेगी, तो वो मार की मार को जब हटा देते हैं कि अच्छा मैं काम कर लेता हूँ तो मुझे मार नहीं पड़ेगी, तो मार क्या होता है, मार हट जाती है, तो इसको नेगेटिव पुनिशमेंट बोलते हैं। नेगेटिव पुनिशमेंट का मतलब होता है ये नहीं होता कि मारना नेगेटिव पुनिशमेंट होता है, उस चीज़ को हटा देना, ऐसी चीज़ जिससे डर लगता है उसको हटा देना नेगेटिव पुनिशमेंट जो रेनफोर्समेंट है वो कहलाता है। तो नेगेटिव रेनफोर्समेंट, एक तो उसको रिवार्ड दी, रिवार्ड दिया जा रहा है, वो पॉजिटिव रेनफोर्समेंट है। किसी चीज़ को हटाया जा रहा है, ऐसी चीज़ जो बच्चे को गलत लगती है, बुरी लगती है, उसको हटाया जा रहा है, वो नेगेटिव रेनफोर्समेंट है। तो बच्चा नेगेटिव रेनफोर्समेंट से भी और पॉजिटिव रेनफोर्समेंट से भी जल्दी है वो सीखता है। तो बच्चे को क्या है कि रिवार्ड्स है वो सही टाइम पे दिया जाए और जो पुनिशमेंट का जो डर है वो भी उसमें यदि बना रहता है तो उसको लगेगा कि यदि मैं ये काम समय से कर लेता हूँ तो नेगेटिव ये रेनफोर्समेंट है ये हट जाएगा, यानी मुझे पुनिशमेंट नहीं मिलेगी, तो भी बच्चा वो जल्दी सीख जाता है।
तो इस थ्योरी के द्वारा बच्चे में पॉजिटिव बिहेवियर है और वैल्यू है वो सिखाई जा सकती है कि उनको बताया जा सकता है कि यदि तुम अब पॉजिटिव बिहेवियर करोगे या बड़े लोगों की जो अच्छे अच्छे लोग हैं उनकी कहानियाँ हैं वो सिखाई जा सकती है, उनके साथ दूसरी कहानियों को जोड़ा जा सकता है, तो बच्चों में पॉजिटिव बिहेवियर है वो इस के द्वारा सिखाया जा सकता है। एलिमिनेशन ऑफ सुपरस्टिशियस, सुपरस्टिशियस का क्या मतलब है इसमें कि कि बच्चों, बच्चे की भ्रमों को दूर किया जा सकता है। कई बार बच्चे के मन में कुछ डर बैठ जाता है कि ये भ्रम बैठ गया कि बिल्ली को जब यदि वो देखता है, मान लो स्कूल में जा रहा है, बिल्ली उसका रास्ता काट काट लेती है, तो उसको मन में ये पहले से भ्रम बैठा हुआ कि जब भी बिल्ली रास्ता काटती है मुझे स्कूल में मार पड़ेगी। यदि तो उस भ्रम को कैसे दूर किया जा सकता है कि इस कंडीशनिंग को तोड़ के, इस कंडीशनिंग को कैसे तोड़ा जाए कि यदि मान लो बिल पता लग जाता है कि बिल्ली ने रास्ता काटा है और बच्चे के मन में ये भ्रम बैठा हुआ है, तो उस दिन बच्चे को सजा ही ना दो। तो उसने जो एक कंडीशनिंग की हुई थी कि यदि ऐसा होता है तो मुझे ऐसी मार पड़ेगी पड़ेगी, यदि आप उस कंडीशनिंग को तोड़ देते हो तो बच्चे के मन में जो भ्रम पैदा हो गया है, बच्चे ने जो गलत कंडीशनिंग अपने मन में बैठा ली है, उससे भी इससे छुटकारा मिल जाता है। Liking and disliking for teacher and subject. कई बार क्या होता है कि बच्चे को बचपन में ही मान लो मैथ का टीचर है वो अच्छा नहीं मिला, तो उसको सही से नहीं समझाया गया, सही से नहीं पढ़ाया गया, तो वो उस सब्जेक्ट को ही डिसलाइक करने लग जाता है। तो वो जब भी मैथ के बारे में मान लो कि मैथ ठीक से नहीं पढ़ाया गया, तो जब भी वो मैथ के बारे में सोचता है तो वो सोचता है कि ये तो सब्जेक्ट ही इस तरह का है, क्योंकि क्या हो गया, वो उसने उस चीज़ को कंडीशनिंग कर लिया है, पहले उस चीज़ को आपस में जोड़ लिया है कि क्योंकि बचपन में उसको मैथ पढ़ाने वाला टीचर है वो ऐसा मिला था जो उसको सही से मैथ नहीं पढ़ा पाया, सही से नहीं समझा पाया, तो उसने ये मन में अपनी कंडीशनिंग बैठा ली कि ये चीज़ तो है वो आसान हो ही नहीं सकती, या ये चीज़ है वो अच्छी नहीं है, या ये चीज़ है उसको वो सीख नहीं सकता। तो इस चीज़ को भी तोड़ने के लिए जो कंडीशनिंग थ्योरी है वो काफ़ी है वो मदद करती है बच्चे को। यदि मान लो बचपन में इस तरह की कंडीशनिंग उसकी हो रखी है तो बाद में उस चीज़ से उभरने के लिए यदि उसको ठीक से पढ़ाया जाए, ठीक से उसको मोटिवेट किया जाए और जो कंडीशनिंग के बारे में उसको समझा, उसके बारे में समझा जाए कि किस तरह से कहाँ पे ये गलती हुई है, तो भी एजुकेशन में इस थ्योरी का हम इम्प्लीकेशन है वो कर सकते हैं। तो ये हमारी थ्योरी थी जिसमें क्लासिकल कंडीशनिंग है वो थ्योरी इसमें पावलोव की थ्योरी को बोलते हैं, एसआर थ्योरी भी इसको बोलते हैं, एक्सपेरिमेंट ऑन कंडीशनिंग भी बोलते हैं कि जो कंडीशनिंग के साथ या आपस में जोड़ के वो चीज़ों को बच्चा है वो याद करता है। यदि आपको चीज़ें समझ में आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.